नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के विरोध में तीन दिवसीय महा आंदोलन शुरू, आज सीएम आवास का घेराव। Jharkhand सरकार की नई नियोजन नीति का विरोध लगातार जारी है। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन पिछले कई महीने से इसे लेकर लगातार आंदोलन कर रहा है। छात्र संगठन अब आर पार के मूड में है। इसे लेकर 17 अप्रैल से तीन दिनों का महा आंदोलन शुरू हो रहा है। बता दें, राज्य भर के 18 से 19 छात्र संगठनों ने एकजुट होकर 17 से 19 अप्रैल तक महा आंदोलन की घोषणा की है। 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास घेराव, वहीं 18 अप्रैल को विशाल मशाल जुलूस और 19 अप्रैल को पूरे Jharkhand बंद की घोषणा छात्र संगठनों ने कर रखी है। छात्र नेता देवेंद्र महतो ने बताया है कि 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास घेरने सभी 24 जिलों से छात्र Ranchi पहुंचेंगे। 10 बजे तक मोराबादी में महाजुटान होगा और उसके बाद मुख्यमंत्री आवास घेरने निकल जाएंगे। वहीं 18 अप्रैल को जिला मुख्यालयों और प्रखंड मुख्यालयों में छात्र मशाल जुलूस निकालेंगे तथा 19 अप्रैल को पूरा Jharkhand बंद रहेगा। बता दें, आंदोलित अभ्यर्थियों का कहना था कि सरकार उनकी मांगों को मानने की जगह आंदोलन को कैसे कमजोर किया जाए इस पर ध्यान दे रही है। आखिर नई नियोजन नीति कब तक लेकर आएगी? जब 60-40 से ही भर्तियां हो जाएगी तो फिर यहाँ के बेरोजगार युवा क्या करेंगे? Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन का कहना है कि इस बार का छात्र आंदोलन ऐतिहासिक होगा और हम लाठी डंडे खाने के लिए तैयार हैं। Jharkhand में हीट वेव अलर्ट जारी। Jharkhand के लोगों को सोमवार को गर्मी से काफ़ी हद तक राहत मिलने की उम्मीद है। 17 अप्रैल को आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। वहीं 19 अप्रैल से गर्जन के साथ बारिश की संभावना जताई गई है। बारिश होने से लोगों को गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। मौसम के तेवर कड़े हैं। सुबह 9 बजे से ही आसमान में तेज धूप निकल रही है। प्रचंड धूप से लोग परेशान हैं। इसी बीच मौसम विभाग की ओर से अच्छी खबर यह है कि मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक 17 अप्रैल को आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। वहीं मौसम शुष्क रहेगा। 18 अप्रैल को आसमान मुख्यतः साफ और मौसम शुष्क रहेगा। वहीं राज्य में 19 अप्रैल से बारिश की संभावना है। सीएम आवास घेराव को लेकर पुलिस अलर्ट, 2000 फोर्स तैनात। Ranchi में छात्र संगठनों की ओर से सीएम आवास घेराव कार्यक्रम को देखते हुए पुलिस अलर्ट है। पुलिस ने आंदोलनकारियों से निपटने के लिए पुख्ता तैयारी की है। सीएम आवास के आसपास सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। साथ ही जगह-जगह पुलिस फोर्स की तैनाती की गई है। बता दें, राजधानी Ranchi में एक बार फिर बड़े आंदोलन की तैयारी है। नियोजन नीति के विरोध में सोमवार को सैकड़ों छात्र सीएम आवास का घेराव करने की तैयारी में हैं। वहीं दूसरी तरफ पुलिस भी छात्रों को रोकने को लेकर अपनी तैयारियां पूरी कर चुकी है। Ranchi में 2000 अतिरिक्त पुलिस बल तैनात किए गए हैं। Ranchi के सभी प्रमुख चौक चौराहों पर भी पुलिस बलों की तैनाती की जाएगी। राज्य भर के छात्र संगठनों ने नियोजन नीति के विरोध में आंदोलन को और तेज कर दिया है। आंदोलन को सफल बनाने को लेकर दर्जनों संगठन के छात्र सोमवार को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेंगे। इसको लेकर Ranchi पुलिस पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है।
Ranchi की कई जगहों पर आज धारा 144 लागू, गाइडलाइन जारी। Jharkhand के नई नियोजन नीति के विरोध में छात्रों का सोमवार से आंदोलन शुरू होगा। सोमवार को छात्र मुख्यमंत्री आवास घेराव करेंगे। ऐसे में पुलिस प्रशासन ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। साथ ही राजधानी Ranchi की कई जगहों पर धारा 144 लागू कर दिया गया है। ऐसे में Ranchi के डीसी और एसएसपी ने आदेश देते हुए मुख्यमंत्री आवास एवं सचिवालय के 200 मीटर की परिधि में किसी तरह के जुलूस, रैली, प्रदर्शन, घेराव आदि आयोजित नहीं करने का आदेश जारी किया। साथ ही इसके नियमित अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। जारी अधिसूचना के अनुसार मुख्यमंत्री आवास और सचिवालय के 200 मीटर के परिधि ने धारा 144 लागू रहेगी और नीचे दिए गए नियमों का पालन करना अनिवार्य होगा। बता दें, नियमों में सोमवार सुबह आठ बजे से रात्रि साढ़े ग्यारह बजे तक के लिए लागू रहेगी। इन क्षेत्रों में पाँच या उससे अधिक व्यक्तियों का एक जगह जमा होने का चलने पर पाबंदी रहेगी। हालांकि इसमें सरकारी कार्य में लगे पदाधिकारी, कर्मियों एवं धार्मिक तथा अंत्येष्टि कार्यक्रम में छूट दी गई है। Jharkhand में कोरोना के 27 नए केस, जमशेदपुर से 22। Jharkhand में कोरोना मरीज फिर बढ़ने लगे हैं। रविवार को राज्य में 27 नए कोरोना मरीज मिले हैं। इनमें 22 अकेले जमशेदपुर के हैं, वहीं पाँच अन्य में Ranchi और सरायकेला के दो दो तथा कोडरमा का एक संक्रमित शामिल है। बता दें, जमशेदपुर में एक महिला की मौत भी हुई है, वहीं 10 मरीजों ने कोरोना को मात भी दी है। राज्य में अब कुल एक्टिव मरीजों की संख्या एक सौ बयासी हो गई है। Ranchi में यह आंकड़ा तिरसठ पर पहुंच गया है। जमशेदपुर के बिरसा नगर में गुरुवार को कोरोना संक्रमित एक वृद्ध की मौत हो गई। यहां चौंतीस दिन बाद किसी कोरोना संक्रमित की मौत हुई है। इससे पहले 12 मार्च को यहां टेलको निवासी एक बुजुर्ग की मौत हुई थी। नियोजन नीति को लेकर 19 अप्रैल को Jharkhand बंद का आदिवासी सेंगेल अभियान का समर्थन। आदिवासी सेंगेल अभियान ने Jharkhand में नियोजन नीति के समर्थन में 19 अप्रैल को आहूत Jharkhand बंद का समर्थन किया है। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने ऐलान किया है कि 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री के आवास का घेराव किया जाएगा। वहीं 18 अप्रैल को मशाल जुलूस और 19 अप्रैल को Jharkhand बंद का आह्वान किया गया। आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि यह एक आंदोलन प्रतीत होता है, इसलिए आदिवासी सेंगेल अभियान इस विरोध के लिए 19 के शांतिपूर्ण Jharkhand बंद का समर्थन करता है। 19 अप्रैल को Jharkhand बंद का आह्वान किया गया है। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने ऐलान किया है कि 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री के आवास का घेराव किया जाएगा। आदिवासी सेंगेल अभियान की रविवार को करनीडीह में सेंगेल की केंद्रीय कोर कमेटी के सदस्यों ने Jharkhand प्रदेश के अन्य नेताओं के साथ वर्चुअल मीटिंग कर उपरोक्त फैसला लिया है। बैठक में सालखन मुर्मू, सुमित्रा मुर्मू, बीमो मुर्मू आदि शामिल थे। तीन इनामी सहित चार हार्डकोर नक्सलियों ने किया सरेंडर। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के चार शीर्ष और हार्डकोर नक्सलियों के Jharkhand पुलिस के समक्ष चतरा में सरेंडर करने की सूचना है। हालांकि अब तक पुलिस ने इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की है। सरेंडर कर चुके नक्सलियों की निशानदेही पर पुलिस ने रविवार को इलाके में सर्च अभियान भी चलाया है। इसमें चार ए के सैंतालीस राइफल बरामद की गई। पुलिस अधिकारियों का दावा है कि इन नक्सलियों के सरेंडर के बाद Jharkhand के चतरा, हजारीबाग और पलामू के अलावा गया के सीमावर्ती क्षेत्र को नक्सल से मुक्त करा लिया गया है।
Jharkhand में कंप्यूटर शिक्षक के पद पर नियुक्ति के नाम पर तीस तीस हजार की वसूली। गोड्डा में हरित फाउंडेशन के सीईओ ने कंप्यूटर शिक्षक के पद पर नियुक्ति देने के नाम पर तैंतीस आवेदकों से तीस तीस हजार रुपये लिए थे। शिकायत मिलने पर इसकी जांच कराई गई। जांच में प्रथम दृष्टया आरोपों की पुष्टि होने पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने पोड़ैयाहाट थाने में हरित फाउंडेशन के सीईओ और अन्य पर प्राथमिकी दर्ज कराई है। गोड्डा जिला शिक्षा कार्यालय ने विद्यालयों में निःशुल्क शिक्षा देने की जिम्मेदारी हरित फाउंडेशन से जुड़ी पटना की संस्था बाल विकास कंप्यूटर योजना को दी थी। बता दें, गोड्डा के पुलिस अधीक्षक ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को बताया है कि हरित फाउंडेशन द्वारा जिले में कंप्यूटर शिक्षक नियुक्ति करने और बाद में वेतन नहीं देने की दो प्राथमिकी पोड़ैयाहाट थाने में दर्ज कराई गई है। बोकारो में तेंदुआ का आतंक, महिला को घायल कर पेड़ पर चढ़ा। बोकारो जिले के गोमिया में रविवार सुबह एक तेंदुआ ने एक महिला पर हमला कर उसे जख्मी कर दिया। महिला मानसिक तौर पर कमजोर है। महिला का नाम बिमली है। तेंदुए के हमला करते ही बिमली ने शोर मचाया। इसे सुनकर गांव वाले दौड़े तो तेंदुआ वहां से भागकर एक पेड़ पर चढ़ गया। रविवार रात 10 बजे तक वह उसी पेड़ पर बैठा था। घायल महिला को रामगढ़ सदर अस्पताल भेजा गया। अभी उसका इलाज चल रहा है। सुरक्षा के लिहाज से प्रशासन ने क्षेत्र में धारा 144 लगाई है। पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ वन विभाग की टीम भी वहां मौजूद है। बता दें, गांव में तेंदुआ आने की बात इलाके में तेजी से फैली है और मौके पर तेंदुए को देखने वालों की भीड़ लगी है। वन विभाग की टीम भी सुबह पहुंची है। Ranchi पुलिस सवालों के घेरे में। जमीन घोटाले में ईडी ने Ranchi पुलिस की बड़ी लापरवाही पकड़ी है। एक तरफ ईडी ने जहां करोड़ों की जमीन की डील में फर्जीवाड़ा पकड़ा है, वहीं इन्हीं मामलों में Ranchi पुलिस के अनुसंधान पर सवाल उठा रहा है। मामला Ranchi के चेशायर होम से जुड़े जमीन का है। Ranchi के सदर थाना में उमेश गोप के बयान पर नवंबर 2022 में केस दर्ज किया गया था। इस केस में पुनीत भार्गव समेत छह लोगों को आरोपी बनाया गया था। शिक्षकों ने ई विद्या वाहिनी से हाजिरी न बनाने पर वेतन रोकने का किया विरोध। Jharkhand प्रदेश संयुक्त शिक्षक मोर्चा ने Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के उस आदेश का विरोध किया है जिसके तहत ई विद्यावाहिनी ऐप पर उपस्थिति नहीं बनाने वाले शिक्षकों एवं कर्मियों के अप्रैल माह से वेतन पर रोक लगा दी गई है। मोर्चा में शामिल राष्ट्रीय शैक्षणिक महासंघ, Jharkhand राज्य उर्दू शिक्षक संघ, Jharkhand state primary teachers association, राष्ट्रीय शैक्षणिक महासंघ प्लस टू संवर्ग की आपात बैठक अरगोड़ा चौक स्थित शांति कुंज में हुई, जिसमें उक्त आदेश पर चिंता प्रकट करते हुए उसे अव्यवहारिक बताया गया। शिक्षक संघ ने कहा है कि ऐसे आदेश से शिक्षकों को मानसिक रूप से प्रताड़ित किया जा रहा है, क्योंकि ई विद्यावाहिनी से उपस्थिति बनाने में नेटवर्क के अलावा कई समस्याएं आ रही है। केंद्रीय राज्य मंत्री की चेतावनी। केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को चेतावनी भरे लहजे में कहा है कि उनके पास समय कम है। जिस प्रकार Jharkhand में अपराधी बेलगाम है, उससे कहीं उन्हें सत्ता छोड़नी न पड़ जाए। सरकार अपनी जन विरोधी नीतियों और कुशासन के कारण शीघ्र ही रसातल में जाने वाली है, इसका पतन तय है।
दो दिवसीय Jharkhand दौरे पर पहुँचे केंद्रीय राज्य मंत्री सोमवार को हरमू स्थित भाजपा प्रदेश कार्यालय में मीडिया से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि जनता इस सरकार से त्रस्त है। केंद्र सरकार जो राशि दे रही है, राज्य सरकार उसे खर्च भी नहीं कर पा रही। भाजपा के सचिवालय घेराव कार्यक्रम में लाठीचार्ज की निंदा करते हुए अश्विनी चौबे ने कहा है कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन पर इस तरह की पुलिसिया कार्रवाई में समाधान होने वाला नहीं है। आदिवासी दर्जे के लिए कुर्मी समाज ने बहत्तर घंटे की आर्थिक नाकेबंदी की घोषणा की। आदिवासी का दर्जा हासिल करने पर अड़े कुर्मी समाज ने 29 नवंबर से राज्य में बहत्तर घंटे की आर्थिक नाकेबंदी की घोषणा की है। नाकेबंदी से पहले 29 अक्टूबर को मोराबादी मैदान में रैली होगी। रैली में कुर्मी को आदिवासी का दर्जा देने समेत अन्य मांगों पर दबाव बनाया जाएगा। बता दें, रविवार को पुराना विधानसभा विधायक क्लब हॉल में आंदोलन को लेकर रणनीति बनाई गई। सुषमा देवी की अध्यक्षता में संपन्न बैठक में विभिन्न आदिवासी संगठन के प्रमुख नेता शामिल हुए। बैठक में हाल ही में बंगाल में सफल आंदोलन के लिए बंगाल कुर्मी समाज को धन्यवाद भी दिया गया। ईडी ने जमीन घोटाले के आरोपियों को रिमांड पर लिया। Ranchi में जमीन घोटाले में गिरफ्तार कर जेल भेजे गए सभी सातों आरोपियों को ईडी ने रविवार को चार दिनों की रिमांड पर ले लिया है। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार से सुबह करीब 11 बजे ईडी की टीम ने सभी सातों आरोपियों को रिमांड पर लिया। ईडी उनसे पूछताछ कर रही है। जिन सातों आरोपियों को रिमांड पर लिया गया उनमें अफसर अली उर्फ अफसू खान, इम्तियाज अहमद, प्रदीप बागची, मोहम्मद सद्दाम हुसैन, तलहा खान, भानु प्रताप प्रसाद और फयाज खान शामिल है। सबको 14 अप्रैल को ईडी ने गिरफ्तार किया था। छत्तीसगढ़ शराब घोटाले में Jharkhand के उत्पाद सचिव व आयुक्त को नोटिस। छत्तीसगढ़ में हुए शराब घोटाले में ईडी ने Jharkhand के उत्पाद सचिव और उत्पाद आयुक्त को नोटिस भेजा है। ईडी के छत्तीसगढ़ टीम ने नोटिस भेजकर Chhattisgarh state marketing corporation limited के साथ शराब की विवादित नीति के पालन के वैधानिक करार से संबंधित मामले में पक्ष रखने को कहा। उल्लेखनीय है कि इस समय राज्य के उत्पाद सचिव विनय कुमार चौबे और उत्पाद आयुक्त करण सत्यार्थी हैं। करार में छत्तीसगढ़ में हुए शराब घोटाले के किंगपिन अरुण पत्ती त्रिपाठी और सिद्धार्थ सिंघानिया की भूमिका के बारे में पूछा है। ईडी Jharkhand में भी शराब की खुदरा दुकानों के माध्यम से अवैध शराब की आपूर्ति करने के बिंदु पर छानबीन कर रहा है। कोर्ट के आदेश के बावजूद भी पुलिस ने दर्ज नहीं की प्राथमिकी। फोरेंसिक जांच रिपोर्ट में सेना और चेशायर होम रोड स्थित जमीन के दस्तावेज में हेराफेरी करने की पुष्टि हुई है। फोरेंसिक रिपोर्ट आने के बाद अब प्रवर्तन निदेशालय और राज्य पुलिस के बीच टकराव की आशंका जताई जा रही है। बता दें, सेना की जमीन के मामले में पुलिस ने कोर्ट के आदेश के बावजूद प्राथमिकी दर्ज नहीं की थी। चेशायर होम रोड की जमीन के सिलसिले में दर्ज प्राथमिकी में पुलिस ने यह कहते हुए क्लोजर रिपोर्ट दाखिल कर दी थी कि यह मामला दीवानी है। सेना के कब्जे वाली जमीन जगत बंधु टी एस्टेट और चेशायर रोड होम की जमीन विष्णु अग्रवाल ने खरीदी है।
Jharkhand में साढ़े तीन लाख से अधिक पद खाली, सुदेश महतो। आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने Hemant सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि राज्य के युवाओं को नौकरी दिलाने के नाम पर सिर्फ कोरा आश्वासन दिया जा रहा है। राज्य में साढ़े तीन लाख से अधिक पद रिक्त हैं, जिसमें करीब दो लाख शिक्षकों के पद हैं। श्री महतो Ranchi के हरमू स्थित पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में आयोजित मिलन समारोह के दौरान कही है। बता दें, आजसू सुप्रीमो ने कहा है कि आम जनमानस की संभावनाओं, आकांक्षाओं को हकीकत में बदलने की चुनौती तथा राज्य की वर्तमान राजनीति परिस्थिति का आकलन करते हुए हम दूरगामी सोच के साथ आगे बढ़ रहे हैं। राज्य के अभाव को नेतृत्व देने की एक बड़ी जिम्मेदारी हम सभी पर है। मौजूदा सरकार सवा तीन साल में सिर्फ बातें ही कर रही है, धरातल पर कुछ नहीं दिख रहा। उन्होंने कहा है कि सरकार Jharkhand के आज और कल दोनों को बर्बाद कर रही है। JAC board tenth twelfth result जून में आने की संभावना। Jharkhand बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा खत्म हो चुकी है। दसवीं की परीक्षा चौदह मार्च 2023 को शुरू हुई थी, जो तीन अप्रैल 2023 तक चली। वहीं बारहवीं की परीक्षा चौदह मार्च 2023 से पाँच अप्रैल तक चली। बता दें, इस साल मैट्रिक इंटर की परीक्षा में लाखों छात्र शामिल हुए। Jharkhand बोर्ड के तहत मैट्रिक इंटर का एग्जाम देने वाले सभी छात्रों को अब रिजल्ट जारी होने का इंतजार है। बता दें, कॉपियों की जाँच के बाद रिजल्ट आने का ऐलान किया जाएगा। उत्तर पुस्तिकाओं की जाँच पूरी होने में तीन से चार सप्ताह का समय लग सकता है। जाँच के बाद परिणाम घोषित करने के लिए भी विभिन्न प्रक्रिया होती है। ऐसे में परीक्षा का परिणाम जून 2023 तक मिलने की संभावना है। परिणाम की घोषणा होने के बाद छात्र जैक के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर रिजल्ट देख सकते हैं। बाबा बैद्यनाथ धाम में इस बार दो माह लगेगा श्रावणी मेला। श्रावणी मेले की तैयारी में प्रशासनिक टीम जोर शोर से जुट गई है। रविवार की सुबह डीसी मंजूनाथ भयंत्री व एसपी सुभाष चंद्र जाट ने प्रशासनिक टीम के साथ कंवरिया पथ पर पैदल जायजा लिया। सुबह में खिजुरिया से दुम्मा तक करीब 10 किलोमीटर कंवरिया पथ का पैदल भ्रमण कर समस्याओं से अवगत हुए। डीसी ने कहा है कि इस वर्ष श्रावणी मेला दो महीने तक चलेगा, क्योंकि इस वर्ष श्रावणी मेले के साथ मलमास मेला भी लगने जा रहा है। ऐसे में अत्यधिक भीड़ बढ़ने की भी संभावना को देखते हुए कंवरिया पथ समेत पूरे मेला क्षेत्र में तैयारियां दुरुस्त रखी जाएगी। डीसी ने देवपुर, बांक, सरासनी व दर्दमारा गेट तक की जाने वाली तैयारियों की बारीकी से जांच करते हुए कार्यपालक अभियंता को ससमय काम पूरा करने को कहा है। कांग्रेस की इफ्तार पार्टी में शामिल हुए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन। कांग्रेस की इफ्तार पार्टी में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन शामिल हुए। आयोजन Ranchi के मिलन पैलेस में किया गया था। इस दौरान कांग्रेस के विधायक दल के नेता आलमगीर आलम ने राज्य की तरक्की के लिए दुआएं मांगी है। बता दें, राजद के बाद Jharkhand कांग्रेस ने भी दावत ए इफ्तार का आयोजन रविवार को किया। रमजान के पाक महीने में कांग्रेस के दावत ए इफ्तार पार्टी में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन भी शामिल हुए। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे तथा अन्य नेताओं के साथ मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य और देश की खुशहाली, अमन चैन की दुआ की है। Ranchi के मिलन पैलेस में आयोजित दावत ए इफ्तार के बाद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि सहयोगी कांग्रेस पार्टी की ओर से दी गई इफ्तार पार्टी में वह शामिल हुए हैं।
जो नज़ारा आज यहाँ दिखा है उसे शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता है, बल्कि महसूस किया जा सकता है। धन्यवाद।